हलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएंगे एकडम हेल्दी स्मूथी जिसको बनाना है आसान ओनली वन मिनिट लगें इसे बनाने में और पीने में सो यम्मी सो डिलीशियस एक बार आपने इसे बनाकर ट्राइ कर लिया ना तो आप रेगुलर्ली से बनाएंगे और बिकफार्स में हादा गंटी के लिए फ्रीजर में रख दिया था ये एकडम चिल्ड है फ्रेंड्स और साथ ही में वन इस्पून शूगर डाल देंगे शूगर की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा भी कर सकते हैं ये आपके अपनी च्वाइस है और साथ ही अपने चार बदाम लिया है और साथ ही में यहाँ पर हम वन ग्लास एकडम चिल्ड वाला मिल्क टाल देंगे और वन इस्पून ओर डाल देंगे यहाँ पर हम आइस का बिल्कुल भी यूज़ ने करेंगे आइस डालने से जूज और स्मूधी पतली हुजाती है तो यहाँ हमने एकदम चिल्ड वाली चीज़े लिए, अब इसे हम ब्लैंड कर लेंगे, ब्लैंड होने के बाद ये एकदम स्मूथ हो जाएगा, एकदम थिक हो जाएगा तो अब है सर्फ करने की बारी सर्फ करने से ये आपको बता चल रहा है फ्रेंड़ ये कितना थेक और कितना युम्मी और क्या कलर आया है फ्रेंड़ इसका तो एक बार आपने इसे ट्राइ किया और पिया न तो आप हैल्दी के साथ सथ वेट भी गेन करेंगे तो य alongy weight gain smoothी mango season जाने से पहले mango बनाना स्मूथी फटा फट से बनाए और healthy भी रहें और fit भी रहें और weight भी गेंगे इसको पी लिया तो आपने तो breakfast में से regularly पीए 15 दिनों बाद आप देखेएगा आप fit भी रहेंगे, healthy भी रहेंगे और weight भी गेंगे तो फटा फट से try and bye